Welcome to ISCS ISCS Online के इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें तो आज हम लोग रेलवे के जोन्स और उसके हेड़कॉर्टर्टर्स के बारे में बात करने वाले हैं तो यहां से एक कोशन एक्जाम में जरूर से जरूर ही आएगा तो आप इस वीडियो को पूरा से पूरा देखे और सीखें कि हमने इस वीडियो में क्या लगिक और क्या ट्रिक यूज किया है जिससे आप इसके जोन्स और इसके मुख्याले को आसानी से याद कर सकते हैं तो अभी आपके स्क्रीन के सामने एक मैप आ रहा होगा, यह इस टाइप का मैप है, इसमें हमने रेलवे जोन्स और उसके हेटकौर्टर के बारे में लिख रखा है, अब इसको पूरा-पूरा मैंने लिखा कैसे और याद कैसे किया जा सकता है इसको, तो इसके पीछे छोटा देखे इसमें छोटा सा लॉजिक है, क्या है यह हम लोग यहाँ पे उत्तर मतलब नौर्थ, यहां साउथ, यहां इस्ट और इधर वेस्ट जानते हैं, उसके बीच क्या होता है, उत्तर और पूर्व के बीच में उत्तर पूर्व होता है, दक्षिन और पूर्व के बीच मे दक्षिन पस्ञम होता है तो इसी चीज को हम लोग यहाँ पर उस करने वाले हैं सबसे बीच में क्या आगया मध्य हुआ यह मध्य रेल के बारे में मतलब Central Railway के बारे में मैंने आ लिखा है CR मतलब Central Railway मध्य रेल्वे तो देखिए सबसे उपर क्या है उत्तर मतलब यहां पे आ गया उत्तर रेल्वे मतलब उत्तरी रेल्वे Northern Railway उसको लिखते है N-R सबसे नीचे क्या है? Duxin South तो वहां से आगया Southern Railway या फिर Duxini Railway इधर आगया East मतलब पूर्व तो इधर हमने लिखा है Eastern Railway मतलब पूर्वी Railway इधर क्या आगया? Pashim West मतलब Western Railway या फिर Pashimi Railway अब देखें सबसे बीच में हमने क्या लिखरा है? हमने सबसे बीच में लिखरा है Central Railway मतलब मध्य में है तो ये मध्य Railway हुआ अब आजाए थर North और West मतलब उतर और Pashim के बीच में क्या आया उत्तर पashim तो ये क्या हो गया? उत्तर पashim Railway मतलब North West Railway तो इसको NWR लिखते हैं अब आजाएए उत्तर और पुर्व के बीच में क्या आगए उत्तर पुर्व मतलब North East तो इसको NER लिखते हैं उत्तर पुर्व रेलवे उसी लॉजिक के साथ South और East के बीच में South East Railway मतलब Duxian पुर्व रेलवे दक्षिन और West के बीच में दक्षिन पुर्शिम रेलवे या फिर South West Railway अब आजाए North और मध्य के बीच में हमने लिखा देखे North और मध्य के बीच में क्या आया North मध्य तो यह हो गया उत्तर मध्य रेलवे North Central Railway South और मध्य मतलब दक्षिन और मध्य के बीच में क्या आया दक्षिन मध्य तो मैंने इसको लिखा दक्षिन मध्य रेलवे पुर्व और मध्य के बीच में क्या आया तो पुर्व मध्य रेलवे पस्षिम और मध्य के बीच में क्या आया पस्षिम मध्य रेलवे अब देखिए मध्य और दक्षिन पुर्व रेलवे के बीच में क्या आया दक्षिन पुर्व मध्य रेलवे साउथ इस्ट सेंट्रल रेलवे अब देखिए यहां पर हम लोग आते हैं इधर देखिए इधर हमने लिखा है NFR मतलब North East Frontier Railway पुर्वोतर सिमान्त रेलवे अब आज है इधर इधर मैंने लिखा है E.C.O.R इस्ट कोस्ट रेलवे जिसको पुर्व तटिये रेलवे भी कहते है S.C.O.R यह भारत का 18 रेलवे जोन होने वाला है तो इसे हमने क्या लिखा है South Coast Railway मतलब दक्षिन तटिये रेलवे चलिए अब इसी ट्रिक को हम लोग Headquarters कैसे याद कर सकते हैं उससे जोडते हैं उसमें logic धूनते हैं उत्तर की ओर क्या आता है दिल्ली आता है तो इसका Headquarter दिल्ली हो गया South की ओर क्या आता है चन नहीं आता है तो Southern Railway मतलब दक्षिन रेलवे का Headquarter चन नहीं हो गया Eastern Railway मतलब पूर्वी Railway कोलकाता अब ध्यान दीजे ये कोलकाता जो है ये दो जगहों का Headquarter है कौन-कौन सा पेला तो Eastern Railway मतलब पूर्वी Railway दूसरा दक्षिन पूर्वी Railway मतलब South East Railway का भी Headquarter कोलकाता ही है Western Railway मतलब पस्चिमी Railway का जो Headquarter मुंबई है वो मध्य Railway का भी Headquarter है अब आजाए ये उत्तर मध्य Railway मतलब North Central Railway और South Central Railway मतलब दक्षिन मध्य Railway इस दोनों में Common क्या है देखिए अलाहबाद और सिकंद्राबाद तो इसमें क्या आया Common? बाद और बाद तो हमको यहां से याद रखना है अब आजाए इधर पस्चिम मतलब और पुर्व मतलब इसमें Common क्या आता है? पूर आता है जैपूर और बिलासपूर अब आजाए इधर North East Railway उत्तरपुर्व Railway काहँ पहाँ पहाँ है गोरखपूर में South West Railway इसकाहँ पहाँ है हुबली में अब कुछ Railway Zone रहे गाए कौन-कौन से North East Frontier Railway मतलब पुरवत्तर सिबांत रेलवे जिसका हेड़कोट कहाँ पह है गुवार्टी में है इस्ट कोस्ट रेलवे ये इस्ट की तरफ है तो इस्ट कोस्ट रेलवे हमने या लिखा मतलब पूर्व 30 रेलवे इसका हेड़कोट कहाँ पह है भुबनेश्वर में है ये साउथ की और हमने लिखा अठारा वो कौन सा है मेट्रो रेलवे जिसके एटवाटर कहां पर है कोलकाता में है तो हमने इस ट्रिक से सीखा और कुछ लॉजिक भी यूज किया जिससे हम लोग रेलवे जोन्स और उसके मुख्याले को याद कर सकते हैं तो हमने क्या सीखा हम लोग एक बार प्रैक्टिस करके भी देखते हैं कि हम लोग लिख पा रहे हैं या फिर नहीं तो चलिए एक बार लिख के देखते हैं देखे सबसे उपर हमने क्या लिखा था नौर्थ या फिर नदर्न रेलवे मतलब उत्तरी रेलवे सबसे नीचे दक्षिनी रेलवे, इधर पूर्वी रेलवे, इधर पश्चिमी रेलवे, सबसे बीच में मध्य रेलवे, और इस दोनों के उजिज में, मतलब उत्तर और मध्य के बीच में, उत्तर मध्य रेलवे, NCR, दक्षिन और मध्य के बीच में, दक्षिन मध्य रेलवे अब देखिए उत्तर और पुर्व के बीच में उत्तर पुर्व रेल्वे डक्षिन और पुर्व के बीच में डक्षिन पुर्व रेल्वे डक्षिन और पश्चिम के बीच में डक्षिन पश्चिम रेल्वे उत्तर और पश्यम के बीच में उत्तर पश्यम रेलवे अब देखिए इतना हमने लिख लिया अभी पश्यम और मद्ध के बीच में पश्यम मद्ध रेलवे पुर्व और मद्ध के बीच में पुर्व मद्ध रेलवे अब देखिए इस मद्ध और दक्षिन पुर्व रेल्वे के बीच बेवी एक आता है बहुता है साउथ इस्ट मद्ध रेल्वे मतलब दक्षिन पुर्व मद्ध रेल्वे अब हमारा कुछ रह गया कौन-कौन सा इधर रह गया पुर्वोत्तर सिमान्त रेल्वे इधर रह गया पूर्व तटिये रेलवे और इधर रह गया दक्षिन तटिये रेलवे और हमारा लास्ट कौन सा रह गया लास्ट रह गया हमारा मेट्रो रेलवे हमने नॉर्थ की और क्या जाना था दिल्ली साउथ की और चेन्नाई सब से बीच में मुंबई और मुंबई वेस्टर्ण का भी है कुलकाता किस-किस जगहों का था पुर्व रेलवे और डक्षिन पुर्व रेलवे का अब आजाईए यहाँ पर हमने क्या सीखा था यहाँ पर बाद कौमन आता है तो यहाँ क्या क्या था अलाहाबाद था और एक सिकंद्राबाद था अब देखे इसमें हमने क्या सीखा था पूर आता है तो यहाँ आता है जबलपूर और हाजीपूर यहाँ पर हमने क्या सीखा था जैपूर और यहाँ पर हमने सीखा था बिलासपूर और यहां पे था हुबली इतना हो गया अब हमने पुर्वोत्तर सिमान्त रेल्वे का था गुआहाटी पूर्व तटिय रेल्वे का भुबनेश्वर और डक्षिन तटिय रेल्वे का विशाखा पत्नम तो हमने क्या सिखा एक बर हम रिवाइज कर लेते हैं क्या हो गया ये उत्तरी रेल्वे का दिल्ली दक्षिनी रेल्वे का चैन्नाई पूर्वी रेल्वे का कोलकाता और कोलकाता कहां का है एक और जगा का क्या है वो दक्षिन पूर्व रेल्वे पस्षिमी रेलवे का मुंबई मुंबई और मुंबई मध्ध रेलवे का भी है मध्ध और उत्तर के बीच में उत्तर मध्ध रेलवे जिसका क्या है अलाहबाद दक्षिन और मध्ध के बीच में दक्षिन मध्ध रेलवे जिसका क्या है सिकंद्राबाद पुर्व और मद्द के बीच में पुर्व मद्द रेल्वे जिसका हाजिपूर पश्चिम और मद्द के बीच में पश्चिम मद्द रेल्वे जिसका जबलपूर उत्तर और पश्चिम के बीच में उत्तर पश्चिम रेल्वे जैपूर उत्तर और पुर्व के बीच में उत्तर पुर्व रेलवे जिसका गोरख पूर डक्षिन और पश्चिम के बीच में डक्षिन पश्चिम रेलवे मतलब हुबली है इसका अब देखें, मध्ध और दक्षिन पुर्व रेलवे के बीच में, दक्षिन पुर्व मध्ध रेलवे जो कहां पर है, बिलासपूर, अब रह क्या गया एनफार, मतलब पुर्वत्तर सिमांत रेलवे उसका गुआठ, दक्षिन तटीय रेलवे का विशाका पत्नम और और एक रह गया हमारा मेट्रो रेलवे, मेट्रो रेलवे का कहां पर है, होल का था, इस ट्रिक से हमने पूरा पूरा रेलवे जोन, 18 रेलवे जोन, कितने अभी रेलवे जोन है, 18 रेलवे जोन का हेड़क्वार्टर और उनका स्वाट पॉर्म सीख लिया, तो आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो और आप ऐसी वीडियो हर रोज एकनता आते हो तो इस सेनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें जिससे आने वाले सारे वीडियो इसकी नोटिवेशन आप तक पहुंच जाएगी धन्यवाद थैंक यू फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में